हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इंस्टाग्राम के एक नए फ़ीचर के बारे में जिसे अभी रोल आउट किया गया है इंडिया में। इनफैक्ट अब सब जगह ये फ़ीचर रोल आउट हो गया है। इससे पहले फ़ीचर सिर्फ जापान में था। ये फ़ीचर Instagram QR code है, यानी कि पहले जो इंस्टाग्राम में आपके अकाउंट का QR कोड होता था वो सिर्फ Instagram कैमरा से ही एक तरीके से इनेबल होता था, लेकिन अब ये थर्ड पार्टी ऐप से भी इनेबल हो पाएगा। और क्या इसके बेनिफिट है, किस तरीके से आप अपना QR कोड जनरेट कर सकते हैं, आपका QR कोड कहाँ है, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और जो लोग कोई पेज रन करते हैं या जो एक कमर्शियल पर्पज़ के लिए इंस्टाग्राम को यूज़ करते हैं या उनके एक ऑफिशियल पेजेस हैं इंस्टाग्राम पे, उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फ़ीचर हो सकता है। मेरा नाम है भवी और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस फीचर के बारे में मैं आपको बता देता हूं। आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर जाएंगे, इंस्टाग्राम अकाउंट पर ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं सेटिंग्स टैब में आपको जाना होगा। सेटिंग्स टैब में जाकर यहाँ QR कोड आप देख सकते हैं, QR कोड पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपको QR कोड दिखाई देगा। ये ऑल्दो आपको लगेगा Nametag की तरह है, बट ये डिफरेंट है और इसमें आप अलग-अलग ऑप्शन चूज कर सकते हैं। QR कोड के लिए आप इमोजी भी यूज़ कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो सेल्फी भी अपनी एक लेकर इस तरीके से इसको क्रिएट कर सकते हैं। और इस QR कोड को आप शेयर कर सकते हैं चाहे तो। लेकिन जो मेन जो अभी चेंज हुआ है वो ये है कि ये जो QR कोड अब जनरेट हुआ है, यानी कि जो QR कोड अब आप देख रहे हैं, ये QR कोड एक तरीके से अब नॉर्मल कैमरा ऐप से भी अगर आप इसे ओपन करेंगे तो ये, जैसे उदाहरण के लिए अगर ये मेरा प्रोफाइल का QR कोड है और जब मैं इसे स्कैन करूंगा नॉर्मल कैमरा ऐप से, मैं आपको इसको स्कैन करके दिखाऊंगा, तो ये QR कोड जो है मेरे प्रोफाइल पर मुझे ले आएगा। अब इसका बेनिफिट क्या होगा? इसका बेनिफिट ये होगा, फॉर एग्जांपल आपका कोई पेज है या आप कहीं पर प्रिंट में अपना QR कोड लगाकर डायरेक्ट यूज़र्स को अपने प्रोफाइल पर लाना चाहते हैं, चाहे वो कोई रेस्टोरेंट हो या एक कोई भी एक तरीके से इन्फ्लुएंसर हो, जहां पर आपकी प्रिंट एड में आपका QR कोड आप डाल करके लोगों को डायरेक्ट अपने प्रोफाइल पर कनेक्ट कर सकते हैं। उनके लिए उसे इंस्टाग्राम ऐप अलग से ओपन नहीं करनी होगी। नॉर्मल अगर वो किसी भी QR कोड स्कैनर से स्कैन करेंगे तो वो डायरेक्ट आपके प्रोफाइल पर लिंक ले जाएगा। मैं आपको एक करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो अपना QR कोड है वो एक इस तरीके से यहाँ पर एक उसकी इमेज ली हुई है और अब मैं इसे अपने नॉर्मल फ़ोन के कैमरा से ओपन करके आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से यहाँ पर एक यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने फ़ोन का कैमरा ऑन कर लिया है और ये जो इमेज है ये मेरे प्रोफाइल की है, ये इंस्टाग्राम कैमरा नहीं है, नॉर्मल मेरे फ़ोन पर कैमरा है। यहाँ पर अब आप देखेंगे मैं इसको स्कैन करूँगा, आप देख सकते हैं ऊपर डायरेक्ट एक लिंक आ गया है। इस लिंक पर जैसे ही मैं क्लिक कर रहा हूँ ये सीधा मेरे प्रोफाइल पर मुझे लेकर के आ रहा है। तो इस तरीके से आप भी आ, अपने आ, किसी भी, अगर आप कोई पेज रन करते हैं या कोई आ, आपका आपके रेस्टोरेंट है या कुछ भी आप मेन्यू भी इस तरीके से कोई भी ऐसा थर्ड पार्टी ऐप जो QR कोड स्कैन कर सकती है, वहाँ पर अब आप Instagram QR code को यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंस्टाग्राम से इंस्टाग्राम ही चलेगा। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको काम आया होगा, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपना जो फीडबैक है वो कमेंट सेक्शन में लिख करके मुझे बता सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।